अगर आप डेली डेली वही पुराने नाश्ता खा खा कर बोर हो चुके हैं तो चलिए कुछ नया ट्राई करते हैं। तो आज बन रही है एक बहुत ही नई अनोखी बेसन की ऐसी रेसिपी जो सबको पसंद आएगी। सबसे पहले एक बड़ा बोल लेना है और इसमें आपको एक कप बेसन डाल देना है। आधा चम्मच ली है अजवाइन, अजवाइन को हाथों से क्रश करते हुए डालेंगे। और इसके बाद अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर, दो से तीन पिंच हींग डाल दें, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। और अब सभी मसालों को इसमें मिक्स करेंगे। और मसालों को मिक्स करने के बाद अब यहाँ लिया है आधा कप दही, इसे फेंट कर लिया है और दही इसके अंदर डाल दिया है। अब आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर ये हाथों में चिपक रहा है तो थोड़ा सा ऑयल डालकर फिर आप इसे इस तरह तैयार करें, फिर ये हाथों में नहीं चिपकेगा। इसका डो बनाने के बाद अब हम इससे लोइयाँ बनाएंगे। तो हाथों में बेसन ना चिपके तो इसके लिए आप क्या करें, थोड़ा सा सूखा आटा लेकर पहले हाथों पर हल्का सा सूखा आटा लगाएं और फिर इससे इस तरीके से लोइयाँ तोड़ें और दोनों हाथों के बीच में रखकर इस तरीके से लोई बनाएं। जिस तरह चपाती के लिए लोई बनाते हैं ना, सेम वैसी लोइयाँ तैयार करनी है। और अब हम इन्हें बेलेंगे। तो लोई के ऊपर आप थोड़ा सा सूखा आटा लगा लें और फिर आप इसे बेलें। ज़रूरत के अनुसार आप बीच-बीच में सूखा आटा डालते जाएं और इसे बेल लीजिए। जब आप इसे चपाती के आकार का बेल लें तब उसके बाद आप इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल या घी लगाएं और बस इसे इस तरीके से रोल करें। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है एकदम गोल चपाती हो, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी हो तो भी चलेगी। तो बस हमने इसे एकदम टाइट रोल बना लिया है और इसी तरीके के सारे रोल्स आपको तैयार करने हैं। अब यहाँ एक बर्तन में मैंने पानी गर्म करने पहले ही रख दिया था। पानी अच्छे से उबल चुका है और इसके अंदर ये हम रोल्स रख देंगे। और अब आप इन्हें मीडियम हाई फ्लेम पर उबलने दीजिए। थोड़ी देर में देखिए सारे रोल्स ऊपर आ गए हैं। जब ये ऊपर आ जाएं और इनके ऊपर बबल्स से आ जाएं तो आप समझ जाइए कि रोल्स जो है पक चुके हैं। तो बस इन्हें अब आपको पानी से निकाल लेना है। इन्हें पकने में यहाँ पर 10 मिनट का समय लगा है। और बस गर्म पानी से निकालने के बाद इन्हें थोड़ी देर ठंडा करना है और उसके बाद इन्हें कट करना है। तो ये देखिए हमने इस तरीके के ये पीसेस कट किए हैं। आप अपने अनुसार थोड़े छोटे या बड़े इन्हें कर सकते हैं। अब गैस पर एक पैन रखें जिसमें 2 चम्मच तेल डाल दें और फिर आप इन्हें तेल में थोड़ा सा शैलो फ्राई कर लें। मीडियम फ्लेम पर 2-3 मिनट तक इस तरह शैलो फ्राई करना है। आप चाहें तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं, बिना शैलो फ्राई करे भी ये नाश्ता तैयार कर सकते हैं। अब इसे शैलो फ्राई करने के बाद गैस पर फिर से एक पैन रखा है और इसमें मैंने 2 चम्मच तेल को गर्म कर लिया है। जब तेल गर्म हो गया आधा चम्मच राई डाली और राई के तड़कते ही इसमें एक प्याज डाल दिया।
प्याज को मैंने इस तरह लंबाई में पतला पतला कट करके डाला है। आधा चम्मच अदरक डाला है और आधा चम्मच लहसुन डाल दिया है। इन्हें भी प्याज के साथ में आपको भून लेना है। इस स्टेज पर आप फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तो यहाँ पर जो प्याज है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो बस इस स्टेज पर मैं डाल रही हूँ इसमें दो बारीक कटे हुए हरी मिर्च। इसके अंदर डाल देंगे एक टमाटर, इसे भी बारीक कट करके डाला है। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और थोड़ा सा इन्हें भी हम पका लेंगे। अब जाएंगे मसाले, तो आधा चम्मच नमक डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और इसमें डाल दें आधा चम्मच गरम मसाला। सभी मसालों को बहुत अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। और अब देखिए हमारा ये जो टमाटर वगैरह थे ये सभी चीज़ें सॉफ्ट हो गई हैं। तो यहाँ पर टमाटरों को बहुत अच्छे से मैश कर दिया है, मसाला अच्छे से पक चुका है। तो बस इसमें हम डाल रहे हैं यहाँ दो चम्मच टमाटो सॉस। ये डालने से जो नाश्ता है और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। टमाटो सॉस डालकर इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब जो आपने बेसन की रेसिपी तैयार करके रखी हुई है वो आपको इसके अंदर डालनी है और बस इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। फ्लेम को मीडियम हाई रखना है और लगभग दो मिनट के लिए इसे आपको ऐसे पकाना है। उसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दें, बहुत अच्छे से मिक्स करें। अब आप फ्लेम को ऑफ कर दें और बस इसे गर्मा-गर्म सर्व करें। वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।